दो बाहनों की आपस में टक्कर हो गई और इस टक्कर के बाद जो हुआ उसे देखकर पुलिस की भी आखें फटी रह गई बाहनों की टक्कर के बाद जब एक बाहन की आकस्मिक तलाशी ली गई तो इस बाहन में भारी मात्रा में हत्यार बरामद हुए मामला च्छतरपुर जिला मुख्याले से सामने आया है जानकारी के मुताबिक च्छतरपुर के च्छतर साल चौक पर शुकरवार की दो पहर एक फॉर्चूनर एवं एक दूसरी कार के बीच मामूली टककर हो गई फॉर्चूनर गाडी में बैठे बिमलेश बर्मा के साथ तीन लड़के जो की दूसरी गाडी में मौझूद थे बेभएस करने लगे और मारपीट की धमकी देने लगे बिमलेश बर्मा के साथ इन लड़कों का बिवाद चल ही रहा था कि तभी मौके पर मौझूद कुछ पुलिस कर्मी इस बिवाद को सुलजाने यहां पहुँच गए पुलिस को देखते ही दूसरी गाडी में मौझूद तीन लड़के मौके से भाग निकले पुलिस को इन लड़कों के भागने पर संदे हुआ तो उनकी गाडी जाची गई गाडी को जाचने पर पता चला कि उसमें 6 कटे मौझूद थे 315 बोर के 45 कार्तूस 12 बोर के 20 कार्तूस 24 खाली खोके मौझूद थे गाडी की तलाशी के बाद अब इन लड़कों की तलाश की जा रही है पुलिस ने बाहन को जब्त कर इस पूरे मामले का खुलासा पत्रकारों के सामने किया पुलिस अदिक्षक अमित सांगी ने बताया कि इस पूरे मामले में पुलिस अब इस पूरे रैकेट की तलाशी में जुटेगी उन्होंने बताया कि इतनी बड़ी मात्रा में कार्टूस कहां से लाए गए थे इस बात की भी परताल की जाएगी इसकी जब तलाशी ली गई तो उसमें भारी मात्रा में आवैध हतियार मिले हैं जिसमें की 6 कटे मिले हैं 45 राउंड 315 बोर के मिले हैं 20 राउंड 12 बोर के मिले हैं और इसके लावा खाली जो खोगे होते हैं ये भी भारी संख्या में मिले हैं इसमें एक आरोपी जो है इसकी पहचान हो गई है ये पुलिस का एक बर्खा सोधा कॉंस्टेबिल है और जैसा बताये गया है इसका पूर्फ का भी आपराधिक रिकॉर्ड है अब हमारे सामने सबसे एहम जो अब इन्विस्टिकेशन का विशह है कि इसकी जल से जल गिफ्तारी की जाए और गिफ्तारी करके ये हतियार ये कहां से ला रहे थे और इतनी बड़ी संक्या में जो र इंस्पेक्टर और कॉंस्टेविल ये इन्होंने बहुत ही अच्छा काम किया है ततकाल तो इनको कैश रिवार्ड वी में दवार दिये जाए